मूकं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयते गिरिं यत्कृपा तमहं वंदे परमानन्दमाधवम्। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देव महेश्वरा गुरु साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। ॐ शांति शांति। अध्याय ग्यारह, श्लोक नंबर पैंतालीस, छियालीस, सैंतालीस, अड़तालीस। अदृष्टपूर्वं हृष्टोऽस्मि दृष्ट्वा भयेन च प्रथितं मनो मे, तदेव मे दर्शय देवरूपं प्रसीद देवेश जगन्निवासा। किरीटिनं गदिनं चक्रहस्तम् इच्छामि त्वां द्रष्टुमहं तथैव तेनैव रूपेण चतुर्भुजेन सहस्रबाहु भव विश्वमूर्ते। हे विश्वमूर्ति, पहले न देखे हुए आपके आश्चर्यमय रूप को देखकर हर्षित हो रहा हूँ और मेरा मन भय से अति व्याकुल भी हो रहा है, इसलिए आप उस अपने चतुर्भुज रूप को ही मुझे दिखलाइए। हे देवेश, हे जगन्निवास, प्रसन्न होइए। अगले श्लोक में अर्जुन कह रहे, हे विष्णु, मैं वैसे ही आपको मुकुट धारण किए हुए तथा गदा चक्र हाथ में लिए हुए देखना चाहता हूँ, इसलिए हे विश्वरूप, हे सहस्र बाहु, आप उसी चतुर्भुज रूप में प्रकट होइए। अर्जुन भगवान से कह रहा है कि आपके पहले न देखे हुए आपके इस आश्चर्यमय रूप का हर्षित हो रहा हूँ और मेरा मन भय से अति व्याकुल भी हो रहा है, इसलिए आप उस अपने चतुर्भुज रूप को ही मुझे दिखाइए।
देखो, अर्जुन का मन एक तरफ तो हर्षित हुआ कि जो भगवान का रूप, विराट रूप, विश्व रूप अर्जुन ने देखा और जिसे पहले किसी ने नहीं देखा, तो भगवान ने अर्जुन पर कृपा करके अपना विश्व रूप दिखाया। लेकिन साथ ही अर्जुन ने जब देखा भगवान के मुख के उस महाकाल रूप को कि भीष्म पितामह, द्रोण, कर्ण और तमाम धृतराष्ट्र के पुत्र दुशासन, दुर्योधन आदि सब भगवान के विकराल मुंह में समाये जा रहे हैं, मृत्यु के मुंह में समाये जा रहे हैं, तो भयभीत तो हो जाता है। तो ये दोनों स्थिति है, एक बार हर्ष भी है, दूसरा तरफ भय है। इसलिए अर्जुन भगवान को दो संबोधन दे रहा है। एक संबोधन है देवेश, देवताओं के ईश्वर, यानी विष्णु रूप में। देवेश यहाँ विष्णु रूप में है और जगन निवास यहाँ भगवान के विश्व रूप में है कि भगवान का जगन निवास, सारा जगत जिसमें निवास करे वो तो विश्व रूप है, और विष्णु रूप देवेश में के भगवान के प्रसन्न होके वो रूप दिखाई और कह भी रहा कि यद्यपि आप सहस्र भुजाओं वाले हैं, क्योंकि अगले श्लोक में अर्जुन ने कहा है विश्व मूर्ति सहस्र बाहु, और सहस्र बाहु के साथ फिर क्या चतुर्भुजेन, कि आप यद्यप सहस्र भुजाओं वाले हैं, हजारों सहस्रों आपके भुजाएं हैं, लेकिन फिर भी मैं आपके चतुर्भुज रूप को देखना चाहता हूँ। अब अर्जुन की स्थिति देखिए आप कि अर्जुन भगवान के चतुर्भुज रूप को देखो, भगवान को जब किसी को भयभीत करना हो तो अपना विभत्स रूप दिखाते हैं, भयानक रूप दिखाते हैं, और किसी को प्रेम करना हो तो सौम्य रूप दिखाते हैं। इसलिए आप प्रायः जितने भी जितने भी आप मंदिर देखें, लगभग सभी मंदिर में भगवान के जो रूप बनाए वो सौम्य रूप बनाए। जितनी भी मूर्तियां आप देखें, कृष्ण की मूर्ति हो, राम की मूर्ति हो, शिव की मूर्ति हो, सभी रूप भगवान के सौम्य रूप दिखाए हैं। ऐसे अब माँ देखो घर में होती है, माँ कभी-कभी अपना उग्र रूप भी दिखाती है, क्रोध भी करती है, लेकिन उस क्रोध को हर कोई हर समय नहीं देख, कभी-कभी ठीक है, लेकिन हर समय क्रोध का रूप देखना किसी को प्रिय नहीं लगता। तो माँ का सौम्य रूप। अब इसीलिए आप देखो सारे दुनिया में, हिंदुस्तान में खासतौर से हिंदू समाज में, एक तरफ हम काली की उपासना करते हैं, लेकिन काली के आप देखो मंदिर कितने हैं, बहुत कम मंदिर मिलेंगे काली के। ज़्यादा मंदिर किसके मिलेंगे? माँ के दुर्गा रूप के ज़्यादा मिलेंगे, सौम्य रूप के ज़्यादा मिलेंगे। अब काली का जहाँ वो विकराल रूप, जीभ निकाले हुए, गले में मुंडों की माला, हाथ में खून का खप्पर, तलवार, तो वो ऐसा विभत्स रूप है, भयानक रूप है, डरावना रूप है कि हर कोई डर जाता। और कभी भी देखो क्रोध की अवस्था आती कब है? ये क्रोध की अवस्था आती है जब व्यक्ति में तमोगुण की प्रधानता आती है। तमोगुण की प्रधानता में एक गहरी मूर्छा हो जाती और क्रोध का आवेश आ जाता। और जब क्रोध का आवेश होता तो क्रोध ऐसा नहीं दूसरे का ही अहित कर रहा, अपना भी अहित करता है। क्रोध दूसरे का ही अहित नहीं करता, अपना भी अहित करता है। और क्या अहित होता तो आप देखेंगे कि दुर् काली के पैर के नीचे कौन है? काली के पैर के नीचे शिव है। और शिव का अर्थ है अपना हित, अपना कल्याण। तो देवी ने जिन जो उनके पति हैं, जो शिव है, कल्याणकारी है, उन पर ही, उनके ही छाती पर पैर रख दिया क्रोध की अवस्था में। क्रोध में व्यक्ति ना अपना पराया नहीं देखता, अपना हित अहित नहीं देखता, शुभ अशुभ नहीं देखता, प्रिय अप्रिय नहीं देखता। क्रोध की स्थिति में वो सब उसका मन विक्षिप्त हो जाता, अशांत हो जाता, तनावग्रस्त हो जाता, मूर्छा गहरी आछा जाती। और जब देखा अपने ही हित पर पैर रख दिया, अपने ही कल्याण पर पैर रख दिया, अपने ही पति पर पैर रख दिया देवी ने, तो कहते हैं उनको पश्चाताप हुआ और उस अवस्था उनका, उनकी जीभ निकल आती है कि ऐसा हो गया। तो माँ का वो रूप भी है, काली का रूप भी माँ का रूप है, लेकिन वो किस, किसके लिए? वो संहार का रूप है, वो संहार का रूप है, लेकिन वो वो रूप सबको प्रिय नहीं है, वो सबको प्रिय नहीं है। कभी कभी मुझे बचपन में याद है कि कभी कोई ऐसा वेश बना के, काली का वेश बना के गांव गलियों में लोग आते थे तो बच्चे घर में छिप जाते थे, डर जाते थे उस रूप को देख के। तो हमने प्रायः माँ का रूप कौन था? जो सौम्य रूप है, दुर्गा का रूप है, पार्वती का रूप है, वो वो रूप हमने ज़्यादा पूज्य माना है। तो अब अर्जुन भी भयभीत हो रहा है। एक तो वो भगवान का भयानक विभत्स रूप देखा, काल का रूप, संहार का रूप, कि जिसमें सबका संहार भगवान कर रहे हैं, क्रोध का रूप।
तो अर्जुन भयभीत हो जाता और भयभीत होकर कहता, प्रभु, कभी भी आप देखो ध्यान के लिए भी वो रूप नहीं आप ध्यान में ला सकते, क्योंकि क्रोध का रूप ध्यान में लाएँगे तो क्रोध की का वेग आएगा। इसलिए जितना भी देखो कभी कभी ऐसे लोग हुए हैं जिन्होंने कुछ तांत्रिक साधना की है, उनका तो खान पान भी बहुत ही अशुद्ध होता, तामसिक खान पान भी होता, क्रिया भी तामसिक होती है तो तामसिक रूप की भी साधना वो कर सकते हैं। लेकिन प्रायः लोग जो होते हैं वो सात्विक रूप, सात्विक साधना, सात्विक खान पान और भगवान का भी सात्विक और सौम्य रूप की ही उपासना करते हैं, साधना करते हैं, क्योंकि उस पर हमारा मन सहज एकाग्र हो जाता। घर में आप देखें, अगर कोई माँ हो, पिता हो और क्रोध में हो तो लोग दूर हो जाते उससे। क्रोध में अगर वो हैं तो दूर हो जाते हैं कि ना मालूम अभी ये क्रोध किसके ऊपर फूटे इनका, तो लोग इधर उधर छिप जाते, दूर हो जाते, किनारे कर लेते। लेकिन अगर प्रेम का रूप है, भाव का रूप है, सौम्य रूप है, सरल रूप है, तो हर कोई व्यक्ति नज़दीक आता है, वो प्रिय लगता है, सबके मन को भाता है। तो अर्जुन अब भगवान से कह रहा, प्रभु अपना यह रूप हटा लो, इस रूप से मैं भयभीत हो रहा और ये रूप अब आप मुझे न दिखाइए, कृपया करके मुझे अपना चतुर्भुज रूप दिखाइए, जिसमें चार चतुर्भुज रूप, क्योंकि भगवान के विश्व रूप में अर्जुन ने भगवान का चतुर्भुज रूप भी देखा था और जो चतुर्भुज रूप देखा, सौम्य रूप देखा, तो अर्जुन को वो रूप मन को भाया, प्रिय लगा। इसलिए फिर भगवान साहब यही प्रार्थना कि आप कृपया करके अपने उस चतुर्भुज रूप में आइए, सौम्य रूप में आइए, जिसमें हमारे अंदर कुछ भाव हो, प्रेम हो, भक्ति हो, समर्पण हो। तो भाव, भक्ति, समर्पण के लिए व्यक्ति के चित्त को पहले शांति हो, मन को शांति हो, मन को विश्राम हो। मन बहुत उग्र है, मन बहुत व्याकुल है, मन बहुत अशांत है, मन बहुत भयभीत है, तो मन को विश्राम कहाँ है? साधना कैसे कर पाएगा? भयभीत चित्त से साधना होगी? अशांत चित्त से साधना होगी? तो मन शांत हो कब? जब भगवान का रूप सौम्य हो। और देखो आप हमारे धर्म में भी देखें, भगवान शंकराचार्य हों, आदि शंकराचार्य, या तमाम तमाम आप संतों को, ऋषियों को, जिन्होंने परमात्मा के निर्गुण निराकार रूप की उपासना की है, परमात्मा के निर्गुण निराकार रूप की उपासना की है, लेकिन वो भी अंत में भगवान के सगुण साकार के उपासक बने। शंकराचार्य ने भी भगवान के सगुण साकार रूप की उपासना की, भक्ति की, चाहे वो महाप्रभु चैतन्य हो, कोई मीरा हो, इन सबको भी देखो, इन सबने भगवान के सौम्य रूप के, चतुर्भुज रूप के, साकार सगुण रूप के, यद्यपि इनकी शिक्षा दीक्षा बहुत निर्गुण निराकार की रही। निर्गुण निराकार की शिक्षा होते हुए भी, बात कहते हुए भी सगुण साकार, क्योंकि निर्गुण निराकार सबके मन को भाएगा नहीं, पकड़ में नहीं आएगा। अगर मैंने कहा ना, एक बच्चे को आप अल्फ़ाबेट सिखाते हैं तो A for apple, B for bat, C for cat पता ना पड़ता है। उसे एप्पल, बैट, कैट दिखा के एबीसीडी पढ़ाने पड़ती है, रूप दिखा के अक्षर का ज्ञान कराना पड़ता है, रूप दिखा के। इसलिए भगवान का यद्यप परमात्मा का कोई रूप नहीं है, सभी रूप परमात्मा के रूप है, फिर भी भले वो कल्पना के माध्यम से भगवान के सगुण साकार रूप बनाए गए, और सगुण साकार रूप बनाए तो सहज में हर किसी के मन को वो पकड़ में आते हैं, सौम्य रूप है, कोई ध्यान कर सकता है, भजन कर सकता है, प्रार्थना कर सकता है। अब मंदिर में हम जाएं, अगर हमने कहा मूर्ति ना हो तो प्रार्थना व्यक्ति कहाँ करेगा, दर्शन किसका करेगा? मंदिर जाते हैं, भगवान का एक सौम्य रूप, सरल रूप। अब देखो भगवान कृष्ण का लगभग शास्त्रों के अनुसार भगवान श्री कृष्ण की उम्र 125 साल तक जिए थे, ऐसा कहते हैं 125 साल। लेकिन क्या बुढ़ापा नहीं आया होगा? सोचो, बुढ़ापा भी आया होगा, बाल सफेद भी हो, हुए होंगे, मुंह के दांत भी गिरे होंगे, अब पता नहीं चश्मा उन दिनों था या नहीं था, लेकिन ये सब होते हुए भी भगवान कृष्ण का रूप कहीं पे वृद्ध रूप नहीं दिखाया। भगवान कृष्ण के जितने रूप हैं वो सब तरुण रूप है, सब तरुण रूप है। जो तरुण रूप सबको प्रिय लगे, सौम्य लगे, आकर्षक लगे। भगवान शिव को देखो, भगवान शिव कहते हैं कैलाश पर रहते थे, अब कैलाश पर रहते थे, लेकिन भगवान कृष्ण शिव को भी सिर पर जटाए हैं, लेकिन दाढ़ी नहीं दिखाई गई, क्योंकि दाढ़ी में लगता थोड़ी कुरूपता आ जाएगी। लेकिन क्योंकि सारे चित्र की जो स्थिति है, चित्रों की जो कल्पना की है, वो सारे चित्र और चित्रकार वो किसके बनाए हुए? मनुष्य के बनाए हुए। और मनुष्य की का आइडियल, मनुष्य का रूप का आदर्श स्त्री है। मनुष्य के लिए सुंदरता स्त्री में है, तो उसने स्त्री रूप लिया बिना दाढ़ी मूछ के भगवान। शायद स्त्रियों ने कभी अगर ये चित्र बनाए होते, स्त्रियों की प्रधानता रही होगी चित्रकारी में, मूर्तिकार बनने में, तो शायद वो दाढ़ी मूछ दिखाते भगवान को। लेकिन मनुष्य की कल्पना, मनुष्य का आदर्श स्त्री सौंदर्य में है, तो भगवान को कहीं दाढ़ी मूछ नहीं दिखाए। वो रूप ज़्यादा सौम्य लगता, ज़्यादा सरल लगता, ज़्यादा प्रिय लगता, ज़्यादा आकर्षक लगता। भगवान शिव का भी वही रूप दिखाया।
भगवान राम और कृष्ण की भी वही रूप और युवा रूप दिखाए, वृद्धावस्था का कोई रूप नहीं दिखाया, युवा रूप दिखाया, क्योंकि युवा अवस्था में ही व्यक्ति ज़्यादा आकर्षक सौंदर्य युक्त होता है। तो मन की एकाग्रता के लिए इन महापुरुषियों पुरुषों ने, आत्मज्ञानियों ने भी, यद्यप वो आत्मज्ञानी निर्गुण निराकार को समझे, निर्गुण निराकार का स्वाद लिया, निर्गुण निराकार में डूबे, लेकिन फिर भी उन्होंने सगुण साकार की उपासना की बात भी कही। आप बुद्ध के बारे में देखें, बुद्ध ने लगभग अपने पूरे जीवन में मूर्त पूजा का खंडन किया, मूर्त पूजा का खंडन किया, निर्गुण निराकार की बात कही, निर्गुण निराकार की बात कही, लेकिन बुद्ध के अनुयायियों ने भगवान बुद्ध की ही मूर्तियाँ बना ली और कहते हैं बुद्ध शब्द भी बुद्ध से आया। इतनी मूर्तियाँ बनी बुद्ध की सारी दुनिया में, शायद इससे अधिक मूर्तियाँ किसी की बनी नहीं जितनी बुद्ध की मूर्तियाँ बनी। इसलिए कहते हैं बुद्ध शब्द बुद्ध से आया कि इतना बुत बने, इतनी मूर्तियाँ बनी, कोई ऐसा मंदिर नहीं होगा जहाँ भगवान बुद्ध की मूर्ति ना हो। जबकि भगवान बुद्ध की शिक्षा दीक्षा कैसी रही है? निर्गुण निराकार की, सगुण साकार की नहीं, निर्गुण निराकार की। परमात्मा का कोई रूप नहीं, परमात्मा का कोई नाम नहीं, वो सब निर्गुण है, वो निरा, निराकार है। लेकिन भगवान बुद्ध के जितने मंदिर और मूर्तियाँ हैं सारी दुनिया में, भगवान महावीर की, उनकी भी निर्गुण निराकार की उन्होंने उपासना की और निर्गुण निराकार की ही शिक्षा दी, निर्गुण निराकार की ही बात कही। लेकिन भगवान महावीर के देखो कितने मंदिर, कितनी मूर्तियाँ। अब किसी जैन मंदिर में जाओ और भगवान महावीर की मूर्ति ना हो तो वो मंदिर कहलाओ कहोगे उसे? बुद्ध मंदिर में जाओ, भगवान बुद्ध की मूर्ति ना हो, उसे मंदिर कहा जाएगा? कोई प्रार्थना करेगा वहाँ, कोई ध्यान करेगा बैठ के, कोई दर्शन करने जाएगा वहाँ? तो कहने का अर्थ है निर्गुण निराकार की उपासना करने वाले आत्मज्ञानी ब्रह्मज्ञानियों ने भी भगवान के सगुण साकार रूप को सबके सामने लाया कि ये जरा सरल है और यहाँ से यात्रा शुरू की जा सकती है। मैंने कहा ना, अगर अंतिम लक्ष्य कोई मंजिल पर पहुँचना है, लेकिन उस अंतिम मुकाम मंजिल पर पहुँचने के लिए सीढ़ियों सीढ़ियों का सहारा लिया जाएगा, सीढ़ियों का सहारा। अगर ये सीढ़ियाँ ना हो तो अंतिम मुकाम मंजिल पर पहुंचोगे कैसे?
सीढ़ियाँ साधन बनेंगी उस लक्ष्य तक पहुँचाने में। सगुण साकार साधन बनेगा। जब हम साधन की बात कहते हैं, साधन और साधना, क्योंकि जब साधन है तो उसी साधना से, साधन से साधना होगी। सीढ़ियों का सहारा लेंगे, सगुण साकार का सहारा लेंगे, उस साधन को साधना बनाएँगे और निर्गुण निराकार तक की प्राप्ति तक पहुँचेंगे, लक्ष्य की प्राप्ति तक पहुँचेंगे। तो इसलिए अर्जुन ने भगवान के इस निर्गुण निराकार रूप को जब देखा कि सारे निर्गुण निराकार कर, जब विश्व रूप मानी सारे रूप परमात्मा के, यद्यप परमात्मा का कोई रूप नहीं है, लेकिन परमात्मा के उस रूप में देखा, सारे रूप देखे, सब रूप उसी के, सारा विश्व देखा, सारे विराट को देखा, पशु पक्षी देखे, मनुष्य देखे, देवता देखे, राक्षस देखे, सारा विश्व देखा। अब सारे विश्व का तो ध्यान नहीं किया जा सकता, सारा विश्व का तो ध्यान नहीं किया जा सकता। तो ध्यान के लिए कोई सौम्य रूप हो, कोई एक रूप हो, सहस्र भुजाएँ नहीं होते, इसलिए कहते चतुर्भुज रूप में आ जाओ, विष्णु रूप में आ जाओ। किरीटनम गदिनम चक्र हस्तम। तो अर्जुन कह रहे हैं कि किरीटनम गदिनम चक्र हस्तम इच्छामि त्वाम दृष्टम अहम तथैव तैनेव रूपेण चतुर्भुजेन सहस्र बाहु भव विश्वमूर्ति। कहा यद्यप विश्वमूर्ति है, यद्यप आप विश्वमूर्ति हैं, सारा विश्व के मूर्ति आप है, सारे विश्व के रूप आपके रूप है, सारे विश्व के रूप आपके रूप है, यानी अनंत रूप है, अनंत रूप है। लेकिन हम अनंत रूप पर ध्यान नहीं कर पाएँगे। हम अर्जुन कहते हैं अनंत रूप से हम राजी नहीं हैं, मुझे तो आपका चतुर्भुज रूप चाहिए, चतुर्भुज रूप चाहिए, जिस सौम्य रूप चतुर्भुज रूप जिसमें हम ध्यान कर सकें, भक्ति कर सके, भाव कर सके, समर्पण कर सके। अगले अगला भगवान कह रहे हैं, श्री भगवान उवाच मया प्रसन्नेन तव अर्जुन, मया प्रसन्नेन तव अर्जुन इदं रूपं परम दर्शितम आत्मयोगात् तेजोमयं विश्वमनन्तमाध्यम यन्मे त्वदन्येन न दृष्ट पूर्वम। हे अर्जुन, अनुग्रह करके मैंने अपना योग शक्ति के प्रभाव से यह मेरा परम तेजोमय सबका आदि और सीमा रहित विराट रूप तुझको दिखलाया है। तेरे अतिरिक्त दूसरे किसी ने पहले नहीं देखा था।
न वेद यज्ञ न वेद यज्ञ अध्ययने न दाने, न च क्रियाभिर्न तपोभियुग्रे, एवं रूपा शक्य अहम नृलोके दृष्टम तो अन्येन कुरु प्रवीर। भगवान कहते हे अर्जुन, मनुष्य लोक में इस प्रकार विश्व रूप वाला मैं ना तो वेद और यज्ञों के अध्ययन से, ना दान से, न क्रियाओं से, न उग्र तपों से ही तेरे अतिरिक्त दूसरे के द्वारा देखा जा सकता है। भगवान कहते हैं, हे अर्जुन, अनुग्रह कर पूर्वक मैंने अपने योग शक्ति के प्रभाव से मेरा परम तेजोमय परम तेजोमय, क्योंकि भगवान के इस परम तेजोमय रूप को अर्जुन देख नहीं सकता था, इसलिए तो भगवान ने अर्जुन को अपने इस परम तेजोमय रूप को देखने के लिए अपने ही दिव्य चक्षु दिए थे। और भगवान का तेजोमय रूप है और उसका ना कोई आदि है ना अंत है, सीमा रहित है, विराट है वो रूप तुझको तेरे अतिरिक्त दूसरे किसी को पहले भगवान ने कहते हैं पहले ये रूप किसी को नहीं दिखाया। अब देखो प्रसंग आता है कि भगवान ने कह, कहते मैंने ये पहले रूप किसी को नहीं दिखाया, लेकिन आप देखें इन्हीं भगवान ने अपना अपने मुंह में माता जसोदा को ब्रह्मांड के दर्शन कराए थे। माता जसोदा को भी अपने मुंह में, जब माता जसोदा कहते हैं, ग्वाल वालों ने शिकायत की माता जसोदा से, मैया लाला तो मिट्टी खाता है। माता जसोदा छड़ी लेके आती, लाला तूने मिट्टी खाई? लाला मुंह पे हाथ रख लेता, माँ मैंने नहीं खाई। जसोदा मैया कहती, लाला अगर तूने मिट्टी नहीं खाई तो मुंह पे हाथ क्यों रख रहा, खो, मुंह खोल के दिखा। और जब बहुत डांट डपट करती हैं तो कहते हैं भगवान ने अपना मुंह दिखाया। लेकिन जब भगवान ने अपना मुंह दिखाया तो माता जसोदा को कहते हैं भगवान के मुंह में ब्रह्मांड के दर्शन हुए, भगवान के मुंह में ब्रह्मांड के दर्शन हुए। अब भगवान ने अपना ये रूप माता जसोदा को भी दिखाया। और आप रामचरितमानस में देखें, माता कौशल्या जब जस बालक राम को स्तनपान करा के पालने में सुला देती, मंदिर में पूजा करने आती, किसी कारण से रसोई में जाना हुआ, वापस आके देखा तो राम मंदिर में भोग लगाए। अब राम मंदिर में भोग लगा रहे, पालने में देख के पास जाके देखा पालने में राम सोए हुए, तो यहाँ वहाँ दो ही बालक देखा।
जब एक नहीं दो राम देखे तो कहते हैं माता कौशल्या को भ्रम हुआ, ये दो राम कैसे हैं? तो भगवान ने कहते अपना विराट रूप माता कौशल्या को दिखाया। दिख रावा माता निजे अद्भुत रूप अखंड, दिख रावा मातई निजे अद्भुत रूप अखंड, रोम रोम प्रति लागे कोटि कोट ब्रह्मांड। माता कौशल्या को, महारानी कौशल्या को भगवान ने अपना विराट रूप दिखाया, कैसा कि रोम रोम प्रति लागे कोटि कोट ब्रह्मांड। माता कौशल्या समझ जाती कि जो मेरी गोद में खेल रहा है वो परमात्मा है। जगत पिता को हमने पुत्र समझ रखा है, तो पुत्र की आसक्ति हुई, भगवान की भक्ति चली गई। तो माता कौशल्या ने फिर प्रार्थना की, बार बार कौशल्या विनय करे कर जोर, बार बार कौशल्या विनय करे कर जोर, अब जिन कबहू व्यापे प्रभु मोहि माया तोर। माता कौशल्या ने प्रार्थना की, प्रभु अब ऐसी कृपा करो कि आपकी माया मुझे फिर भुलावे में ना डाल सके और आपके विश्व रूप का, आपके विराट रूप का, आपके भगवत स्वरूप का विस्मरण ना हो, सदा याद रहे और भक्ति बनी रहे। तो माता कौशल्या को भी भगवान ने विराट रूप दिखाया था, रोम रोम प्रति लागे कोटि कोट ब्राह्मण। लेकिन भगवान यहाँ अर्जुन को कह रहे, अर्जुन तेरे सिवा मैंने किसी को दिखाया नहीं। तो किसी को नहीं दिखाने का क्या अर्थ है? यानी माता कौशल्या को दिखाया, माता कौशल्या को दिखाया, जसोदा मैया को दिखाया, लेकिन ये भयानक रूप नहीं दिखाया। ना माता कौशल्या को, ना माता जसोदा मैया को भयानक रूप नहीं दिखाया कि भगवान के मुंह में जिस जैसे सारी सृष्टि भगवान के मुंह में विलय विलय होती चली जा रही है, जिसमें मृत्यु का ऐसा तांडव कि सारा जगत भगवान के मुंह में जैसे नदियां सागर में समा रही हैं, जैसे कीट पतंग आग आग में जल रहे हैं, ऐसी सारी सृष्टि भगवान के मुंह में, मौत के मुंह में जा रही है। तो ये जो भयानक रूप था, उग्र रूप था, ये भगवान ने न माता कौशल्या को दिखाया, न मैया जसोदा को दिखाया, ये अर्जुन को दिखाया सिर्फ। अब अर्जुन को क्यों दिखाया? अर्जुन को इसलिए दिखाया कि अर्जुन एक क्षत्रिय है, योद्धा है, वीर है, और उसकी सारी की सारी शिक्षा दीक्षा, उसके जो मना स्थिति है वो मरने मारने की है, खून खराबे की है, युद्ध की है। और युद्ध के मैदान में खड़ा अर्जुन, युद्ध के मैदान में जहां दोनों तरफ दोनों सेनाएं युद्ध के लिए तत्पर खड़ी हुई, मरने मारने के लिए खड़ी हुई हैं, तो भगवान ने वो रूप दिखा के अर्जुन को कहा कि अर्जुन अर्जुन वो रूप सहन कर सकता था, माता जसोदा ये रूप सहन ना कर पाती, माता कौशल्या ये रूप ना देख पाती, इसलिए माता कौशल्या वो रूप ना देख पाती, मैया जसोदा भी वो रूप ना देख पाती, वो तो मूर्छित होके गिर जाती। लेकिन अर्जुन की सामर्थ्य थी, अर्जुन क्षत्रिय था, रजोगुण की प्रधानता थी, युद्ध के लिए तत्पर था, युद्ध के मैदान में था, तो भगवान ने अर्जुन को दिखाया। इसलिए भगवान कहते हैं मैंने ये रूप जो तुझे दिखाया है तेरे अतिरिक्त पहले कभी किसी को नहीं दिखाया, तेरे अतिरिक्त पहले कभी किसी को नहीं दिखाया, पहले नहीं दिखाया। लेकिन ध्यान रखो, जब अर्जुन को भगवान दिखा रहे हैं तो उस समय संजय भी देख रहा है, पहले किसी को नहीं दिखाया, ये बात ठीक है, लेकिन जब अर्जुन जो रूप देख रहा है वही रूप संजय भी देख रहे हैं। और संजय कैसे देख सके? अर्जुन को तो भगवान ने अपने दिव्य चक्षु दिए थे, अर्जुन को तो भगवान ने दिव्य चक्षु दिए थे, इसलिए देख सका। फिर संजय कैसे देख? संजय को व्यास जी ने दिव्य चक्षु दिए थे, संजय को व्यास ने दिव्य दृष्टि दी थी, दिव्य दृष्टि दी थी, जिस दिव्य दृष्टि के कारण से संजय भी भगवान के इस विश्व रूप को देख सका। और संजय ने वही बात धृतराष्ट्र को सुनाई। अगर संजय ने ना देखा होता तो संजय धृतराष्ट्र को कैसे बताता? और आगे भगवान कहते, हे अर्जुन, मनुष्य लोक में इस प्रकार विश्व रूप वाला मैं ना वेद और यज्ञों के अध्ययन से, न दान से, न क्रियाओं से, न ही उग्र तपों से, तेरे अतिरिक्त दूसरे तपों से ही तेरे अतिरिक्त दूसरों के द्वारा देखा जा सकता हूँ। भगवान कह रहे जो मेरा ये विश्व रूप है, ये न तो वेद के, वेद और यज्ञों के अध्ययन से, न दान से, न क्रियाओं से और न उग्र तपों से ही। देखो, भगवान का भागवत में एक प्रसंग आता है कि जब इंद्र के दरबार में एक बार गुरु बृहस्पति का आगमन हुआ, देवताओं के गुरु बृहस्पति का आगमन हुआ। जब गुरु बृहस्पति का आगमन हुआ इंद्र के दरबार में, तो इंद्र अपने गुरु विश्व गुरु बृहस्पति के सम्मान में खड़ा ना हुआ। जब अपने गुरु बृहस्पति के सम्मान में खड़ा नहीं हुआ तो गुरु विश्वरूप गुरु बृहस्पति ने इसे अपना अपमान माना कि जो शिष्य अपने गुरु के सम्मान में खड़ा भी ना हो कुर्सी से, सिंहासन से, इसका अर्थ है उसके अंदर अहंकार है।
और जब अहंकार है तो वो ज्ञान का पात्र नहीं है, उसकी पात्रता ज्ञान पाने की नहीं है, क्योंकि अहंकार ही सबसे बड़ी पीड़ा है, रुकावट है। तो कहते हैं गुरु बृहस्पति ने इंद्र का त्याग कर दिया। और जब गुरु विश्व गुरु बृहस्पति ने इंद्र का त्याग कर दिया, असुरों ने अपने लिए सुअवसर माना और असुरों ने अपने गुरु शुक्राचार्य की सेवा करके और इंद्र का इंद्रासन छीन लिया। इंद्र सत्ताच्युत हो गए, सत्ता से वंचित हो गए। भगवान विष्णु की शरण में जाते हैं तो भगवान विष्णु ने कहा, इंद्र जब तक तुम पर किसी संत की, किसी गुरु की कृपा नहीं होगी तो तुम्हें तुम्हारा खोया हुआ राज्य पुनः नाम प्राप्त होगा। तो पूछा कहाँ, किस गुरु की शरण में जाएँ, किस संत की शरण में जाएँ? तो भगवान विष्णु ने ही बताया कि प्रजापति तुष्टा के पुत्र गुरु विश्वरूप सब प्रकार से योग्य है, तुम उनकी शरण में जाओ। और जब गुरु विश्वरूप की शरण में जाओ, उनकी कृपा से तुम्हें फिर राज्य की सुख सुविधा की प्राप्ति होगी। इंद्र देवताओं को साथ लेके गुरु विश्वरूप की शरण में आता और गुरु विश्वरूप से निवेदन करता, प्रार्थना करता कि मैं आपको अपना गुरु बनाना चाहते। इन गुरु विश्वरूप ने इंद्र को अपना शिष्य बनाना स्वीकार किया और कहते हैं नारायण कवच बना के दिया और उस नारायण कवच की शक्ति से इंद्र ने अपना इंद्रासन फिर हासिल कर लिया, फिर प्राप्त कर लिया। अब गुरु विश्वरूप जैसा उनका नाम था विश्वरूप, यानी विश्वरूप शब्द का अर्थ है जो सारे विश्व को विष्णु का रूप माने, सारे विश्व में हर नाम रूप में परमात्मा को व्याप्त देखे। तो गुरु विश्वरूप सारे विश्व में परमात्मा को ही देख रहा है कि अनंत अनंत रूप परमात्मा के ही सब रूप हैं और सबके प्रति मैत्री और करुणा का भाव। तो गुरु विश्वरूप जब यज्ञ करते, यज्ञ का जो प्रसाद होता तो जो सामने आता उसे दे देते, असुर आते तो असुरों को दे देते, देवता आते तो देवताओं को दे देते। लेकिन ये बात इंद्र को अच्छी ना लगी। इंद्र ने गुरु विश्वरूप से कहा, गुरुजी आप मेरे गुरु हैं, यज्ञ की सामग्री हम आपको उपलब्ध कराते हैं, लेकिन यज्ञ का प्रसाद आप मेरे दुश्मनों को दे देते हैं, असुरों को दे देते हैं, और उन्हें भी जो आपको प्रणाम करता, जो भी आपको प्रणाम करता है उनको सुखी होने का, स्वस्थ होने का, विजयी होने का आशीर्वाद देते हैं।
सुखी भव, स्वस्थ भव, विजयी भव। तो आप अगर उन्हें सुखी और विजयी होने का आशीर्वाद दे दे तो वो सुखी होंगे तो हम दुखी हो जाएँगे, और उनकी विजय होगी तो मेरी पराजय हो जाएगी। गुरु विश्वरूप ने कहा, इंद्र, मेरे लिए कोई अपना पराया नहीं है। मेरे लिए तो सब विष्णु के रूप हैं, सब भगवान के रूप हैं, सब अनंत अनंत रूप में परमात्मा ही है, सभी रूप उसी के हैं। अब संत तो सब विश्व रूप हैं। जब संत ने कहा मेरे लिए तो सब रूप भगवान के रूप हैं, सब परमात्मा के रूप हैं, मेरे लिए कोई अपना पराया नहीं, मेरा सभी रूपों के, जिस रूप को देखते हैं उस रूप में मुझे भगवान ही दिखते हैं, परमात्मा ही दिखता है। कहते हैं ये बात लेकिन इंद्र को अच्छी ना लगी और इंद्र ने अपने गुरु विश्वरूप का वध कर दिया। और फिर कहते हैं गुरु विश्वरूप के पिता प्रजापति तुष्टा ने एक ऐसा यज्ञ किया जिससे ऐसे पुत्र की चाह की जो इंद्र को पराजित करे, और वृत्रासुर प्रकट हुआ। वृत्रासुर ने इंद्र का इंद्रासन छीन लिया, इंद्र फिर भटकने लगा। तो कहने कर विश्व रूप जो सभी रूपों में एक व्याप्त परमात्मा को देखे। अब ये जो दृष्टि है, ये दृष्टि आएगी कैसे? ये नहीं कि कोई किताब पढ़ लो, शास्त्र पढ़ लो, उपनिषद पढ़ लो, कोई वेद पढ़ लो, कोई शास्त्र पढ़ लो, पढ़ने से नहीं आएगी। ना वेद पढ़ने से आएगी, ना यज्ञ करने से आएगी, न दान करने से, ना तीर्थ करने से। दो बातें, एक तो कृपा, परमात्मा की कृपा हो, और दूसरा थोड़ा अंतर्मुखी होने की साधना हो। प्राय आप देखें, हम आप देखते हैं कि व्यक्ति मन से जब जितना शांत होता, जितना अंदर से शांत होता है, उतना उसमें करुणा और प्रेम ज्यादा आती है। शांत मन का स्वभाव है करुणा और प्रेम, और अशांत मन की कुप्रवृत्ति है क्रोध और वैर। व्यक्ति अशांत है, तनावग्रस्त है, रुग्ण है, बीमार है, परेशान है, तो उसके अंदर क्रोध आएगा, वैर आएगा, हिंसा आएगी, ईर्ष्या होगी। अगर उसका मन शांत है, शांत है, सहज है, सजग है, तो उस सजगता में, उस सरलता में, उस विश्राम में उसके अंदर से करुणा और प्रेम आएगा। तो ये करुणा प्रेम कब आती है? जब व्यक्ति की जरा सजगता बढ़ती है, होश बढ़ता है। कभी आप देखो जितने अपराधी जब अपराध करते हैं, कोई अपराधी अपराध करने से पहले क्या करता? अपने को मूर्छित करता। किसी की हत्या करनी हो तो अपने को पहले शराब पिएगा, मूर्छा ले करेगा, शराब पी लेगा, मूर्छित हो जाएगा, बुद्धि उसकी आवृत हो ढक जाएगी, तो अब वो कोई भी अपराध कर सकता है, हत्या कर सकता है, बलात्कार कर सकता है, कोई भी बुराई।
और कभी-कभी बाहर की शराब ना पिए तो क्रोध में अंदर से, कहते हैं जब क्रोध की अवस्था आती है तो क्रोध में हमारे अंदर से जो हमारी एड्रिनल ग्लैंड्स हैं, एड्रिनल नाम की ग्रंथियाँ हमारे गले के आसपास होती हैं, उनसे एक ऐसे रस का स्राव होता है, ऐसा रस निकलता है जो एक मूर्छा देती है, जो एक बेहोशी लाते हैं। और उस मूर्छा में, उस बेहोशी में आदमी क्रोध के आवेश में कुछ से कुछ कह दे, कुछ से कुछ कर दे, जो नहीं कहना था वो कह दे, जो नहीं करना था वो कर दे। तो क्या उस समय मूर, ये तो अंदर से सर, क्रोध ने अंदर से शराब पैदा कर दी, नशा पैदा कर दिया, मूर्छा जगा दी, या बाहर से किसी ने शराब पी के मूर्छा ले आया। लेकिन ध्यान, होश, जितना ज्यादा होश तेज होता है, सजगता जितनी आती है, मन को जितना विश्राम मिलता है, उतना करुणा और प्रेम आती है, करुणा और प्रेम आती है। और जब करुणा और प्रेम अंदर से आए तो ऐसा व्यक्ति को भगवान उनने वो दृष्टि दे देता है, दिव्य चक्षु दे देता है कि सारा जगत उसे परमात्मा का ही रूप दिखता है। हर नाम रूप में परमात्मा ही दिखता है। वृक्ष दिखता है तो वृक्ष नहीं दिख रहा है, वृक्ष में खिले हुए फूल परमात्मा के दिख रहा है, वृक्ष की हरियाली परमात्मा दिख रही है, पक्षियों का चह-, चहचहाना, पक्षियों का संगीत परमात्मा का संगीत लग रहा है। सारी सृष्टि, सारा जीवन, सारा जगत, उसकी एक दृष्टि होती है, सब परमात्मा के रूप हैं। तेरे नाम अनेक तू एक ही है, तेरे रूप अनेक तू एक ही है। उस अनंत परमात्मा के अनंत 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 रूप हैं। उसका कोई एक रूप नहीं है, उसका कोई एक नाम नहीं है। सब रूप उसके रूप हैं, सब नाम उसके नाम है। ये दृष्टि कब आती है विश्व रूप की? जब थोड़ा जीवन में होश आए, प्रेम आए, करुणा आए और परमात्मा की कृपा हो। और ये बहुत बार देखिए समर्पण से, ये कोई नहीं कि साधना से हम पाएँगे, हम ज्यादा ध्यान करेंगे तो साधना ना, बहुत बार साधना से नहीं आती, साधना से नहीं, समर्पण से। हम अहंकार मुक्त हो जाए, सरल हो जाए। तो कोई ये कहे कि नहीं हमने बहुत शास्त्र पढ़ लिए इसलिए मिल जाए ना, कोई दान करे तो मिल जाए ना, कोई यज्ञ करे मिले ना, ये कृपा से, समर्पण से। अर्जुन ने पाया तो समर्पण से पाया, अर्जुन ने संकल्प से नहीं पाया। अर्जुन ने ये दृष्टि पाई है वो संकल्प से नहीं पाई है, समर्पण से पाया। संकल्प में व्यक्ति का अहम तेज रहेगा, मैं संकल्प में व्यक्ति का अहम रहेगा, मैं मैं साधना करके परमात्मा को पाएँगे, मैं तप करके परमात्मा को पाएँगे, मैं दान करके परमात्मा को पाएँगे, मैं उग-, यज्ञ करके परमात्मा को पाएँगे, तो उसमें मैं रहेगा। तप, तप कर रहे तो मैं है, दान कर रहे तो मैं है, कोई अध्ययन कर रहे हैं शास्त्र का तो मैं है। हर क्रिया अहम से प्रेरित होके जो हो रही है, हर क्रिया जो अहंकार से प्रेरित होके हो रही है, उस क्रिया से विश्व दृष्टि नहीं मिलेगी, परमात्मा की दृष्टि नहीं मिलेगी, विश्व रूप दर्शन नहीं होगा। वो विश्व रूप दर्शन कब होगा? जब अहंकार हटे तो परमात्मा, ये मैं हटे, जब मैं हटे तो मैं नहीं रहता, फिर तू रह जाता, मैं नहीं तू। कबीर कहते हैं, जब मैं था तब गुरु नहीं, अब गुरु है मैं नाई। जब मैं था तब गुरु नहीं, अब गुरु है मैं नाई। प्रेम गली यति साकरी, जा मैं दो न समाए। ये प्रेम का मार्ग उस समय प्रेम रह जाता, बस प्रेम रह जाता और परमात्मा रह जाता। और जब प्रेम रह गया, परमात्मा रह गया, तो सारा रूप, ये प्रेम समष्टि के प्रति प्रेम हो गया। ये प्रेम जो है समष्टि के प्रति है, हर रूप उसी का रूप है, अनंत अनंत रूप उसी के हैं। तो एक परमात्मा विश्व दृष्टि दे देता है, दिव्य चक्षु दे देता। परमात्मा जब दिव्य चक्षु दे देता, कृपा की, की दृष्टि दे देता, तो फिर हर रूप में परमात्मा देखते हैं। तो ये समर्पण से, संकल्प से नहीं, समर्पण से, भाव से, भक्ति से, समर्पण से परमात्मा। अर्जुन ने पाया, समर्पण से पाया, कोई संकल्प से नहीं पाया, समर्पण से पाया। और जिन लोगों को देखो जो संकल्प के रास्ते पर चलते हैं, उनको ये दिव्य दृष्टि नहीं मिलती है, दिव्य चक्षु नहीं मिलते, उनको परमात्मा का विश्वरूप दर्शन नहीं होता। इसलिए भगवान कहते पहले किसी को हमने विश्वरूप दर्शन ये नहीं कराया तुम्हें कराया अर्जुन, इस तरीके जो तुमको कराया पहले नहीं कराया। तो यानी अर्जुन जैसा यद्यपि अब कौशल्या और यशोदा को देखे, उनमें फिर भी भाव की प्रधानता थी, उनमें भाव की प्रधानता थी, भाव की प्रधानता थी, भक्ति की प्रधानता थी, तो भाव, उनको भाव और भक्ति का रूप भगवान ने अपना दिखाया। लेकिन अर्जुन तो रजोगुणी था, और अर्जुन में रजोगुण की प्रधानता होते हुए भी, रजोगुण की प्रधानता होते हुए, क्षत्रिय स्वभाव होते हुए भी, युद्ध के लिए, युद्ध का पिपासु होते हुए, युद्ध, युद्ध की लालसा लिए हुए भी युद्ध में खड़ा, तब भी भगवान ने अपना वो रूप दिखाया कि अर्जुन का समर्पण था, अर्जुन का समर्पण था बस। वो समर्पण दुर्योधन का नहीं था, वो समर्पण किसी और का नहीं था, अर्जुन का समर्पण था। इसलिए भगवान ने अर्जुन को अपना ये रूप दिखाया। और भगवान कहते ये रूप देखने के लिए विश्व रूप दृष्टि जो मिलेगी, विश्व रूप दर्शन के लिए भगवान कहते हैं बहुत पढ़ने से नहीं आता। कोई ये कहे कि मैं वेद पढ़ने से नहीं आता, यज्ञ करने से नहीं आता, दान करने से नहीं आता, किसी और क्रिया से नहीं, उग्र तप करने से नहीं आता।
कहते हैं ये गंगा स्नान हो, दान हो, पुण्य हो, ये तो निमित्त हैं, आते तो कृपा से हैं। भज गोविंद भगवान शंकराचार्य ने एक जगह लिखा है, कुरुते Bhagavad Gita किंचित धीता, गंगा जल लव कड़का पीता। Bhagavad Gita किंचित धीता, गंगा जल लव कड़का पीता। सक्रियन येन मुरारी समर्चा, क्रियते तस्य यमेन न चर्चा। भज गोविंदम भज गोविंदम गोविंदम भज मूढ़मते। कुरुते गंगा सागर गमनम व्रत पर पालन अथवा दानम। ज्ञान विहीनम सर्वमतेन, मुक्ति भजति ना जन्म सतेन। भज गोविंदम भज गोविंदम गोविंदम भज मूढ़ मते गोविंदम भज मूढ़ मते। भगवान शंकराचार्य कहते हैं कि कुर्ते गंगा सागर गमनम व्रत पर पालन अथवा दानम। तुमने कितने गंगा तीर्थ यात्राएं की थी, गंगा सागर की और कितने तीर्थ यात्राएं की है। कुर्ते गंगा सागर गमनम व्रत पर पालन अथवा दान, कितने व्रत उपवास किए हैं, कितना दान पुण्य किया है। ज्ञान विहीनम सर्वमतेन मुक्ति भजत ना जन्म, बिना ज्ञान के मुक्ति नहीं मिलती, मोक्ष नहीं मिलती, दुखों से छुटकारा नहीं होता। भज गोविंद भगवान शंकराचार्य के बिना ज्ञान के। और यही इसी श्लोक में भगवान कहते हैं, Bhagavad Gita किंचित धीता गंगा जल लब कड़का पीता, के Bhagavad Gita का एक शब्द पढ़ लो, गंगा की एक बूंद पान कर लो और परमात्मा कृष्ण की एक बार उपा अर्चना कर लो, प्रार्थना कर लो, कहते ऐसे व्यक्ति की मौत भी चर्चा नहीं करेगा। एक शब्द गीता का, एक बूंद, एक बूंद गंगा जल की और एक शब्द प्रार्थना का, क्रियते तस्य यमेन न चर्चा, यम भी चर्चा नहीं करेंगे। अब ये कैसे हो? इसमें भाव चाहिए, भक्ति चाहिए, समर्पण चाहिए, श्रद्धा चाहिए। डूबते हुए गजराज ने लंबी चौड़ी प्रार्थना नहीं की थी, एक शब्द कह के पुकारा, परमात्मा प्रकट हुए। एक शब्द कह के पुकारा, परमात्मा प्रकट हुए। द्रौपदी ने गोविंद कह के पुकारा और भगवान वस्त्र बन गए द्रौपदी के। लंबी चौड़ी प्रार्थना ही नहीं की थी द्रौपदी ने। भाव की प्रधानता है, भक्ति की प्रधानता, समर्पण के वो जो शब्द निकला है वो दिल की अंदर की कितनी गहराई से निकला है, कितने भाव और प्रेम से निकला है। तो अर्जुन की पात्रता थी समर्पण की, भाव की, प्रेम की। तो जहां भाव की प्रधानता हो, प्रेम की प्रधानता हो, समर्पण हो, असली वही पात्रता है। वेद शास्त्रों का अध्ययन नहीं, तप आदि तप वेद ये वो नहीं है, सिर्फ़ भाव की प्रधानता, प्रेम की प्रधानता, समर्पण का भाव। तो अर्जुन में वो था, इसलिए भगवान कहते हैं, मैंने तुझे ये रूप दिखाया। आज मैं यहीं विराम देते हैं। मेरा सभी को प्रणाम। हरिओम।